नमस्कार, बिहार तक में आपका स्वागत है और मैं हूं सुजीत। आज हमारे स्टूडियो में खास मेहमान हैं Arvind Mohan जी। Arvind Mohan जी को कौन नहीं जानता है, वरिष्ठ पत्रकार हैं, कई पुस्तकें हैं इनकी, खासतौर पर चंपारण आंदोलन को लेकर। और चूंकि अभी माहौल बेतिया राज के जमीन को लेकर जुड़ा हुआ है, चंपारण पर आपने काफी काम किया है और बेतिया राज तो उसी के अंतर्गत है। पंद्रह हजार दो सौ पंद्रह एकड़ जमीन लेने के लिए सरकार ने एक विधेयक लाया है। आप चंपारण पर आपका बहुत काम है, तो आपको क्या लगता है कि मतलब क्या है इस मतलब बेतिया राज के उसके जब जमीन जो है या उसका इतिहास है, उसके बारे में कुछ बताइए।
नहीं, इस फैसले के बारे में दो चीज है। एक तो ये है कि काफी सारी जमीन छोटे लोगों के पास है, बहुत छोटे जो लोग हैं किसी तरह से गुजर कर रहे हैं, कहीं झोपड़ी डाल के कहीं, तो मेरे ख्याल उनका सेटलमेंट तो करना चाहिए।
वो तो सरकार ने भी कहा है।
हाँ, और दूसरा काफी बड़े लोगों ने जमीन उनका बेतिया राज का कब्जा किया हुआ है और अलग अलग नाम से, और ये आज से नहीं, जब से अंग्रेज गए हैं, जब से देश आजाद हुआ है तब से काफी जमीन बेतिया राज का कब्जा है।
हाँ,
और वो बड़े पॉलिटिकल लोगों ने, फिर बिरादरी के लोगों ने, फिर बेतिया राज से अपना रिश्ता निकाल के आए लोगों ने, इन काफी लोगों ने जमीन सब कब्जा किया हुआ है। बेतिया शहर में, मोतिहारी शहर में, गोरखपुर में, प्रयागराज में, सब जगह उनकी जमीन पड़ी हुई, सब सब जगह उनकी जगह पड़ी हुई है और सब जमीन अलग अलग तरह से कब्जा।
गोपालगंज, सिवान।
तो ये अच्छी बात है कि सरकार उसको अपने हाथ में ले, कुछ आप अलग ढंग से काम करे। और उससे भी ज्यादा अगर सिर्फ रेवेन्यू जनरेशन ही इशू हो तो भी कोई हर्ज नहीं है कि वो सार्वजनिक जमीन है एक तरह से, अब तो उसको सरकार पैसा उसका ले और सार्वजनिक काम में खर्च।
अब सरकार ने जो ये मतलब विधेयक में जो जिक्र है कि अठारह सौ संतानवे के बाद जिसके पास भी जमीन और पट्टा या जो भी मतलब जिसको भी जमीन दिया गया हो उसको सरकार नहीं मानती है। लेकिन अंग्रेज जब गए भारत छोड़ के उन्नीस सौ सैंतालीस तक, तो बहुत सारे उसमें मतलब अंग्रेजों का ही पूरा ये था, पूरी जिम्मेदारी थी बेतिया राज के जमीन को लेकर, क्योंकि बेतिया राज का कोई वारिस नहीं था और कोर्ट ऑफ वार्ड्स के तहत उन्होंने जमीनें बांटी अंग्रेजों ने, तो उसको उसका कानूनी पहलू या कुछ ये नहीं है क्या?
नहीं, कानूनी पहलू असल में चंपारण के बारे में फैक्ट बेसिक ये है कि साढ़े तीन लाख स्क्वायर माइल का चंपारण है, जिसमें दो लाख स्क्वायर मील से ज्यादा इलाका बेतिया राज का था। तो बेतिया राज को इतनी ज्यादा जगह थी, मधुबन और रामनगर, ये तीन जमींदारियां थी और तीन अभी तक मालूम नहीं है कि वो तीन और कौन लोग थे, हो सकता है स्टेट के कर्मचारी लोग हुई हों। ये छह लोगों के नाम ही सेटलमेंट, परमानेंट सेटलमेंट यहाँ हुआ है। रेवेन्यू जब घटने लगा तो बेतिया और राज का खर्चा बढ़ता गया, तो राज कर्ज में डूबा, पचासी लाख का कर्जा उस समय का चर्चित है, जिसके चलते कोर्ट ऑफ वार्ड में गया था। लेकिन उसके पहले राम
अच्छा, कर्जा की वजह से अंग्रेजों ने उसको कब्जा किया,
कर्ज की वजह से ही कि, कि मैनेज आपसे नहीं हो पा रहा है। और दूसरा ये हुआ कि माने बेटा नहीं हुआ, तो ये कि उत्तराधिकारी नहीं है तो हम ही मैनेज करेंगे और मैनेज करके इसको बेहतर ढंग से चला सकते हैं। और मैनेजमेंट का हिस्सा ये हुआ कि मुकर्ररी करार किया गया बीस लोगों से साढ़े सात सात लाख रुपए पे, और उन लोगों को जमींदारी का टुकड़ा बना के दिया गया कि वो लोग वसूलेंगे। और धीरे धीरे उन्होंने फिर किसी और को भी दिया, अपने से छोटा बनाता गया तो टूटते गया।
फिर उससे नीचे चला गया।
तो जब जमींदारी एवोल्यूशन हुआ है यहाँ, तो छह लोगों से शुरू हुई जमींदारी करीब ढाई हजार जमींदारों तक आ गई थी। और हर जो जमींदार नया आया वो लूट का ही अपना कि कुछ ज्यादा वसूल लें, किस वजह से वसूल लें, किस तरह से वसूल लें। मैंने खुद नीलों के समय का ये है कि बयालीस वो आप वो आप वसूलते थे, बयालीस किस्म का टैक्स। दूध बेच रहा हो तो भी, तेल निकाल रहा हो तो भी, गुड़, गुड़ बना रहा हो तो भी, कटहल पेड़ पर लग गया उस पर भी, जमींदार साहब को या नीला साहब को घाव हो गया तो उसको भी, बीमार हो गए तो भी। शादियों पे तीन चार किस्म का टैक्स था।
अच्छा,
शादी नॉर्मल शादी होगी तब, विधवा विवाह हो तो, भगा के कोई ले जा रहा हो तो, सब बढ़ता जाता था वो जो ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में।
तो उसका अलग टैक्स।
और आखिरी में तो ये था कि उस लड़की को उठा के ले जाते थे अंग्रेज अपने घर में। हम लोग गांधी के आंदोलन को आर्थिक शोषण का मानते हैं, लेकिन कल्चरल मसला बहुत बड़ा था जिसकी चर्चा आमतौर पर नहीं। ब्लूमफील्ड नामक एक अंग्रेज को जब मारा लोगों ने लाठियों से, तो पचपन जगह उसकी हड्डियां टूटी मिली। और ये गुस्सा सामान्य ढंग से किसी एक क्रिमिनल एक्टिविटी के लिए नहीं होगी, उसके बारे में नफरत। और ये जितने भी गांधी ने सेंटर बनाए हैं, भितिहरवा में, मधुबन, ये सब सबसे जो बदमाश अंग्रेज थे उनके, जो भितिहरवा का अंग्रेज था उसके बारे में
तो ये भितिहरवा उतिहरवा का इलाका भी पूरा बेतिया राज का जमीन।
सब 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 बेतिया राज का जमीन है। रामनगर का हिस्सा काफी छोटा था, मधुबन बड़ा था, लेकिन मधुबन राज बड़ा दिन नहीं चला, बहुत जल्दी बिखर गया, क्योंकि एक या दो जनरेशन में ही वो बिखरने लगा। तो बेतिया राज लंबा चला है। बेतिया राज में काफी चीजें व्यवस्थित चली हैं। बेतिया राज में आर्ट, कल्चर, पढ़ाई लिखाई सब चीजों में बेतिया राज काफी अच्छा। बेतिया राज ने क्रिश्चियनों को बसाया पहली दफे, वो ध्रुव सिंह राजा थे, उनकी पत्नी बीमार हुई तो किसी क्रिश्चियन इस डॉक्टर ने उनको ठीक किया, पादरी ने, तो उसके एवज बल्कि उसको बुला बुला के इन्होंने, और एकदम अगर बेतिया आप देखें क्रिश्चियन टोला और राजभवन, तो वो आसपास है, वो अपने अपने पास बसाया।
बिल्कुल।
और तो इसलिए, और पूरे बिहार में तीन गांव हैं, चखनी, चनपटिया, चूड़ी, ये तीनों सबसे पहले क्रिश्चियन हुए थे। हेलन जो फिल्म की हीरोइन है वो चूड़ी से उनका नाता है, उनकी माँ आके वहां बसी।
सही बात है ये, सुने
हाँ, उनकी उनकी जमीन थी, उनके भाई नहीं नहीं उनके भाई के साथ हम लोग फुटबॉल खेले हुए हैं।
तो आपने तो काफी काम किया है मतलब इस पर। अच्छा अच्छा,
और हेलन बहुत दिन तक पैसा भेजती थी अपने भाई को, लेकिन अब मैंने नहीं देखा जहां कहीं वो, क्योंकि वैसा कोई लगाव उनका चंपा, वो लोग वर्मा से आए, वहां रहे थे, वहां जमीन वगैरह पता नहीं अब वो जमीन कहाँ है क्या है, लेकिन चूड़ी में उन लोगों को जमीन दी गई थी बसने को, कुछ लोगों ने खेती की जमीन भी ली थी। तो उस भाई के पास नहीं था, वो दिन भर तो गुलेल चला के और फुटबॉल खेल के यही सब।
ये ये जो आपका जो ये अपने पांच पुस्तकें लिखी हैं गांधी के चंपारण आंदोलन को लेकर, ये कहा जाता है कि बेतिया राज के जमीन पर ही, चूंकि अंग्रेजों के कब्जा में था, <clears throat> माफ कीजिएगा, तो नीलहे की खेती जो हुई, ये इसकी शुरुआत मतलब बेतिया राज के जमीन से ही।
नहीं, ये असल में शुरू तो यही हुआ जो जमींदारी बंटवारे में, और जो सेटलमेंट शुरुआती हुआ उसमें आधे से ज्यादा अंग्रेज थे।
अच्छा,
और अंग्रेज जो है वो फौज के रिटायर्ड लोग थे, गवर्नमेंट सर्विस से रिटायर, उनको जमीन जमींदारी दी गई कि आप वसूलिए।
उनको जमीन दी गई। हाँ,
फिर उन लोगों ने यहाँ के जो भी लाभ के बिजनेस थे, गन्ना लगाना, नील लगाना, अफीम लगाना, ये सब, चंडूखाना बहुत पॉपुलर शब्द है, तो चंडूखाना वहाँ वो अफीम का, और अफीम का ट्रेड पहले से शुरू था, उससे भी ज्यादा उस समय एक प्रॉफिटेबल ट्रेड था सोरा बनाने का। बारूद की जगह सोरा का इस्तेमाल होता था, जो जब बारूद बन गया नया केमिकल तब जाके वो खत्म हुआ, नहीं तो बिहार और खासतौर से नॉर्थ बिहार और चंपारण ये सब सोरा बनाने
मतलब अंग्रेजों ने ज्यादातर, अंग्रेजी शासन ने ज्यादातर अंग्रेजों को ही सेटलमेंट किया जमीन का, बाद में
सेटलमेंट हिंदू माने हिंदुस्तानी लोगों का भी हुआ, लेकिन ज्यादातर अंग्रेज थे और फिर वो आते गए। और खाली वही नहीं हुआ, असल में अंग्रेजी सिस्टम को समझना जरूरी है। एक तो शासन, एक नील की खेती फैक्ट्री, एक बिजनेस और एक मिशन है, क्रिश्चियन मिशनों का भी रोल इसमें है। तो मजिस्ट्रेट उनके, धर्मगुरु उनका, लाठी उनके पास, तो का, काफी पूरी पूरी तरह से कब्जा किया उन्होंने और इसको एक झटके में तोड़ा गांधी ने।
सब कुछ तो पूरी ताकत उनके पास।
तो यही आंदोलन का असल में ये है, क्योंकि जिस तरह वो एक बिजनेस छोड़ के दूसरे बिजनेस पे जा,
अच्छा, बहुत सारे लोगों ने, हम लोग मतलब हम तो आजादी के बाद के लोग हैं, तो जब आजाद हुई, भारत आजाद हुआ तो बहुत सारे अंग्रेजों ने जिनकी कोठियां थी, जिन नीलहा कोठी जिसको कहते थे, हम लोग के इलाके में भी एक कोठी थी, तो वो बेच के चले गए किसी भारतीय को। तो उसका इस एक्ट से क्या मतलब प्रभाव पड़ सकता है, क्योंकि वो तो किसी ने भी खरीदा ही है अंग्रेज से, तो हाउस कोर्ट ऑफ वार्ड से।
नहीं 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 नहीं, वो रजिस्ट्री प्रॉपर कहीं नहीं है। वो सब रजिस्ट्री एक तो दलालों को दी गई, जो लोग नीलों के दलाल थे उनको अपना प्रिय था उसको दे दिया।
और ये हालत हो गई थी कि जो भी पैसा मिल सकता था, जब उनको ये क्लियर हो गया कि यहाँ रहना मुश्किल होगा, तो जो भी पैसा मिला औने पौने दाम में जिसको तिसको लिख दिया, दे दिया। वो लीगल डॉक्यूमेंट है नहीं है ये बगैर वेरिफिकेशन नहीं कहा, लेकिन काफी जमीन इलीगल ढंग से लिया गया और उनके बाल बच्चे थे यहाँ के औरतों से रिश्ते में, तो उन लोगों को दिया गया, उन लोग, तो इसलिए उसको अभी आप क्लियर जमीन के हिसाब में देखिएगा तो वो रजिस्ट्री हुई होगी। और हालांकि रजिस्ट्री की व्यवस्था तो बहुत व्यापक थी, हर कोठी में सब रजिस्ट्रार होता था और वो कागज सारे लीगल बनते थे। और बनते थे इसलिए नहीं कि कोई लीगल, लीगल इसलिए कि इलीगल बिजनेस चलाना था, और उस कागज में जो बंध गया वो छूट नहीं पाता था। सराबेसी का जो गांधी आए हैं तब तक ये था कि नील खत्म होने लगा था, लेकिन सराबेसी का एग्रीमेंट जिन लोगों ने भी किया उनको अपना नील से खेती छुड़ाने के लिए डेढ़ा दुगुना पैसा देके तब छुड़ाना पड़ा। तो लीगल कारोबार था, इलीगल। लेकिन ये जो जमीन दिया गया इसमें ये भी नहीं हुआ।
लेकिन हमको एक ध्यान आ रहा है अभी कि इससे सबसे ज्यादा प्रभावित, क्योंकि हम लोग देखे हुए हैं उनके गांव को, बेलबतिया गांव है मनोज वाजपेयी का, उनका तो घर है वो नीलहा कोठी उन्होंने खरीदा खरीदा है तो, तो सबसे ज्यादा प्रभावित तो वही हो जाएंगे।
वो तो नीला कोठी खरीदा है। हाँ, नहीं, नीला कोठी पता नहीं वो लीगल है नहीं है, अभी उस डॉक्यूमेंट से पता लगेगा। लेकिन उससे ज्यादा प्रभाव शहरी इलाकों में जो जगह है ना, बेतिया में या फार्म एक से एक बड़े हैं। ये जो शाही परिवार है पूरा इनको सेटलमेंट सिर्फ इस नाम से कर दिया गया कि ये राज के रिश्तेदार हैं, अब ये सफरर हैं, जबकि राज की रिश्तेदारी बनारस से बहुत दूर की है। तो वहां से ये लोग आके इतनी जमीन इनको मिल गई। फिर बाद में पॉलिटिकल सफरर नाम से, माने इवन राजेंद्र बाबू के परिवार को जमीन, प्रजापति मिश्र के परिवार को जमीन, प्रजापति मिश्र ने अपनी जमीन लौटा दी, इतना उनको शर्म लगी उससे कि हम इसका जमीन कैसे लेंगे। लेकिन बड़े बड़े कांग्रेसियों ने उस समय जमीन लिया सब, तो राज का सेटलमेंट तो इलीगल ढंग से भी बहुत, लीगल ढंग से भी बहुत, माने इनको जमीन कोई इलीगल ढंग से नहीं मिली है, इनको तो लीगल मिली है, इनको तो सरकार ने दिया है। तो इन सब को छुड़ाना आसान नहीं। लेकिन मुझे अंदाजा है कि ये जो पंद्रह सौ पंद्रह हजार एकड़ का मामला है ये बहुत छोटा है, और ये
दो लाख बता रहे हैं ना, दो लाख
दो, दो लाख तो माइल अलग है, लेकिन ये जो राज्य सरकार अभी अटेम्प्ट कर रही है ये बहुत छोटा, उसका एक बहुत छोटा हिस्सा है।
माइक, हाँ। छोटा हिस्सा
और पॉसिबली ये जो शहरी जमीन है और थोड़े से ऑब्वियस ऊपर जो खुले बड़े बड़े फॉर्म थे उसी तरह की जमीन है, उसके अलावा नहीं है।
रैयतों की जमीन को छोड़ के।
हाँ, तो इसलिए ये ये थोड़ा हिस्सा ही है। और सरकार को लोभ यही होगा कि शहर की जमीन है, लोग कब्जा, बेतिया में तो हमने देखा है, मोतिहारी में हमने देखा है कि किस तरह राज की जमीन लोगों ने कब्जा की, कोठियां खड़ी करी, और एक से एक आप देखते देखते बेतिया में तो जो खुला जहां पशुओं का मेला लगता था, जहां रमना मैदान, जहां उस सब में इलीगल कब्जा हो, होता जा रहा है।
चलिए, आपका, आपने बहुत सारी जानकारी दी बेतिया राज के जमीन से जुड़ी हुई। हम आपसे आगे भी बात करेंगे। एक खास बात जो कि बहुत लोग नहीं जानते हैं, महारानी जानकी कुंवर के बारे में, हम दूसरे दिन इस पर बात करेंगे। आप हमारे स्टूडियो में आए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।